चलिए इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि क्लास 10 है सोचल साइंस में आपके कौन कौन से बुक खरिदने है यानि कि पढ़ने है चारो बुक के इसमें सोचल साइंस में आपको चार बुक पढ़ने है तो चारो बुक कौन कौन से हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ और एक बात अगर आपको किसी परकार की हेल्प की ज़रूरत है तो मेरे इस वाटसेप नंबर 8507-444-823 इस नंबर पर वाटसेप कर सकते हैं और कोई भी दिक्कत हो तो मुझसे आप पूछ सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं दो बुक है एक है Understanding Economic Development यह आपको एक बुक खरिदना है Class 10 के लिए यह बुक है जो की Economics का बुक है और देखिए यहाँ पर यह है Contemporary India 2 यह Contemporary India 2 आपको खरिदना है यह भी बुक जो है Class 10 की है Contemporary India बुक जो है यह Geography की बुक है तो यहाँ पर आपको दो बुक हो गया एक Economics की बुक हो गई और एक हमारा Geography का हो गया आप दुकान पर जाकर यही कहेंगे कि Understanding Economic Development Class 10 का बुक दीजिए तो आपको यह बुक देगा और Contemporary India 2 का बुक मान गिएगा Class 10 के लिए तो यह आपका Geography का हो गया अब यहाँ पर देखिए तीसरा बुक जो है India and Contemporary World 2 यह जो बुक है यह हमारा History का बुक है यह किसका बुक है History का तो आप दुकान पर जाकर यही बुक कहेंगे या फिर वो दे बुक आपको तो यही देखेंगे कि यह बुक है या नहीं तो यह आपका History का बुक हो गया और Democratic Politics 2 यह आपका Political Science हो गया Class 10 के लिए तो यहाँ पर आपका दो बुक हो गया History और Politics तो यही आपके चार बुक पड़ने हैं Class 10 में तो यही चार बुक आप खर देंगे